जय श्री कृष्ण, राधे राधे, श्री हरिदास। और आज की सुंदर सी लीला जो बहुत ही सुंदर और बहुत ही ज्ञानवर्धक है। सेविका इसमें देखती है कि वो स्वयं को वृंदावन में गई है और वो सोचती है आज कान्हा जी से मैं कुछ नहीं मांगूंगी, लेकिन जैसे ही वो वृंदावन पहुंचती है तो वो देखती है कि मैं एक जगह पे मैं माला खरीद रही हूँ और मैं एक गली में निकल जाती हूँ। सेविका बांके बिहारी जी के मंदिर में प्रवेश कर जाती है और कहती है, लाला सुनना, भीड़ थोड़ा कम है, लाला सुनना। तभी लाला कहता है, का है तू काय को आई है, रोज रोज आ जाते हैं, कछु मांगवे आई है ना? तो सेविका बोलती है, नहीं लाला, मैं कुछ मांगने नहीं आई हूँ। बोलो मुझे पता है कछु तो मांगवे आई होगी, है ना? तो बोली ना है, मैं कछु मांगवे ना आई। बोले मैया कहाँ है? बोले मैया जाना आई तेरे झोरे? बोली ना, मेरे झोरे तो ना आई। बोली वो माला हुआ ने खरीदी, मेरे झोर तो ना दई मैया ने माला, मेरे झोर माला ना लाई वो, और कछु खावे को ना लाई, कछु पहरवे क्यों ना लाई। तो सेविका बोली पतो ना तेरी मैया को, पतो ना कौन सी गली में चले गई, कौन के झोरे। अरे कहाँ गई है, ढूंढ तो लेती मैया को। तो बोली कि कहूँ ना खो रही तेरी मैया, वृंदावन वृंदावन करते कि मैं वृंदावन वारी हूँ, तो बा मिल जाएगी तो वृंदावन इतो बड़ो ना है। ठीक है ठीक है, तू मैया ढूंढ लियो और तू फिर चलियो, मैं तो दर्शन दे रहा हूँ और दर्शन दे के मैं बाद में ते तो ते मिलवे आऊँगा। सेविका बोली ठीक है तू आ जाइयो। बोले अब पट बंद है रहे, ठीक है। और ऐसा करके लाला के पट बंद हो जाते हैं। सेविका थोड़ी देर इंतज़ार करती है, लाला नहीं आता है। सेविका समझ जाती है कि ये नहीं आएगा, तो वो सोचते हैं क्यों ना मैं यशोदा मैया के झोरे चले जाऊँ, वहाँ छोटो लाला होगा, मैं बाके झोरे खेल लूँगी, छोटे वाले लाला के संग खेल लूँगी। और वो पुल पे से होते हुए यमुना पार करके यशोदा मैया के झोरे पहुँच गई। जब वो वहाँ पहुँची तो वो देखती, मतलब जाती है तो रास्ते में देखती है कि एक औरत जो है घाघरा पहने हुए, चुनर ओढ़े हुए, चुनर उसकी मैली है और वो जो है गोबर उठा रही है। तो सेविका उससे बोलती है, आप ये गोबर क्यों उठा रही हो, ये गोबर क्यों उठा रही हो? तो बोले ले, जो कोई पूछवे की बात भाई, जब जानवर रखेंगे तो गोबर तो उठाना पड़ेगा कि गोबर उठावे कोई आवे हो, बड़ी अनोख टोटी बात करे छोरी। तो सेविका बोली ले मैं तो जो सोच रही कि ब्रजवासी तो बहुत दयावान हुए, यहाँ तो सब उल्टे ही जवाब दो, सीधी जवाब पूछो तो उल्टे ही जवाब दो। बोले कौन कौन सो तूने सूदो पूछो, हमारो तो लाला ही ऐसो है, हम ऐसी जवाब दे। तो बोली हाँ मैं भैया ढूंढवे आई हूँ। बोले कहाँ ते आई है? बोले जी तो मैं आई हूँ वृंदावन ते, वृंदावन गई, बाने मोते कही कि मिलवे आगो, पतो ना कहाँ चले गो। बोला हवाल यहीं ते भाग के गए, पूरा रंग को हेरो, पूरो होरी में खेल के आयो, पतो ना पूरो मैलो है कि भाजत गए अपनी मैया के झोरे, तू चली जा पल्ली तरफ ते। बोली मैं कालंग ते जल्दी जाऊँ कि जल्दी पहुँच जाऊँ? तो बोले पल्ली तरफ ते चली जा, बबूल को पेड़ है, वाके माऊ है के निकल जाइयो।
और वो दाऊ गए और संग में, तो सेविका डर गई। अब दाऊ भैया भी गए, हे भगवान, अब ये दाऊ भैया भी गए तो मेरे को तो पता नहीं, अब उनसे तो मुझे डर ही लगता है क्योंकि उनका कोई भरोसा नहीं, वो कुछ भी कह दे। फिर भी सेविका डरते डरते जाने लगती है। तभी वो देखती है कि वहाँ पे एक बेरी का पेड़ है और उस बेरी के पेड़ से वो लाल लाल कांटों में से बेर तोड़ लेती है और सोचती है कि अपने लाला को यही खिलाऊंगी, अब मैं बाकाजे को तो कछु लाई ना हूँ। और वो बेर तोड़ के रख के और वो शुरू मतलब मैया के घर में प्रवेश कर जाती है। अब वो देखती है कि मैया जो है एक लंबे से झाड़ू से जो है झाड़ू लगा रही है। मैया के कुछ बाल सफ़ेद हैं, मैया की उम्र होगी साठ पैंसठ के करीब, और झाड़ू लगा रही है। सेविका ये देखकर मन में सोचती है या कि मैया की उम्र है रही है अब तो दिन ब दिन, है ना, और बड़े लंबा सा झाड़ू है जिससे मैया झुक नहीं रही है। तभी वो चिल्लाती है, मैया मैं आ गई, देख मैया, वो आई हती ना मैं वही। तो सेविका तो मैया कहते हैं हाँ हाँ, का चाहिए लाली तो है, को है? तो बोली मैया मैं वही हूँ जो आई हती। अच्छा अच्छा मैया, तू जीचू कह रही है कि का चाहिए, मैं कछु लेवे ना आई, मैं तेरे लाला ते बहुत प्यार करती हूँ, मैं बातें मिलवे आई हूँ। तो मैया बोली अच्छा अच्छा अच्छा, मिलवे आई है बातें, पर वो तो इतना बड़ो है गो, का खेलेगी बाके संग? बोले ना मैया, तेरो लाला तो छोटो है ना, वो बाके संग खेल लो है। मैं गई हती माँ बिहारी जी के मंदिर में, वो बोलो कि थोड़ी देर में तो ते मिलवे आ जाऊंगा, पर वो आयो नहीं, भाग आया। बोला आयो मैलो है कि पूरो कारो है के, और पूरे रंग में है रो, तो नहावे गो है, नहाए रो है, देख आधो घंटा है गो भाई नहात नहात, अभी तक ना निकले हो। तो बोली मैया मैं ना भाई खेल के तो दे जाऊंगी, अपे लाला मो देगी का? तो मैं बोली का कह रही है तू, तू मेरे लाला मांगवे आई है? बोले ना मैया, मैं तेरे लाला मांग ना रही, बस जी कह रही हूँ कि का मैं बाके संग खेल लूँ। तो मैया बोली पर दे जागी बाय खेल के? बोली हाँ खेल के थोड़ी देर खेलूंगी बाके संग बाहर और फिर मैं तो दे जाऊंगी। ठीक है मैया, मो दे दे अपनो लाला। बोली ठीक है ले जा। तो तभी तक वो नहाते नहाते कन्हैया बाहर निकलता है। भैया कन्हैया का पेट हल्का सा आगे, मोटा मोटा कन्हैया, काला काला कन्हैया, गले में उसके सोने की माला जिसमें लॉकेट डले जैसे हमारे कन्हैया के डले हैं। बड़ी बड़ी आंखें, उसकी पलकें एकदम पीछे की तरफ मुड़ी हुई, बड़ी बड़ी आंखों पे पलकें, ऊपर से काला, काले पे काजल, ऊपर से सुनहरे बाल, इतना सुंदर मनमोहक लाला, गोरा गोरा एक मतलब मोटा मोटा लाला, ऐसे उसके क्लिच पड़ रही हैं जैसे मोटे बच्चे के हो जाते हैं, पेट भी आगे और नंगा बिल्कुल। और उसके बाल पोंछते हुए उसकी सेविका कोई है जो उसके बाल पोंछ रही है और उससे जो है बाल पोंछते सेविका को देखते ही करता, आ तू मैया देख जिम मोलावे आई है। और एक तरफ से सेविका को आंख भी मार रहा है कि मैया ते ना ऐसो कहनो पड़तो, नहीं तो मैया खेलवे नहीं जान देगी। तो मैया कह रही ना तो छोड़ जागी वो खेल के, चले जा खेल के आ जाइयो, ठीक है, ज़्यादा देर मत बैठियो। बोला ठीक है मैया मैं जाती हूँ। हाँ। और सेविका से बोलते मो गोद में लाए, तो सेविका उसको गोद में लेती है, गोद में लेके उसे बाहर आती है।
बाहर आके उसके साथ खेलने लगती है। तो सेविका कहती है, लाला तू इतना मोटो है कि मतलब मन में सोचती है कि जी तो मोटो है, मैं जा ले नहीं पा रही क्योंकि वज़न लग रहा है सेविका को। कह रही लेकिन पता नहीं मोया कितनो प्यार है, मुझे कितो प्यारो लगतो है भगवान। या के घर में सब गोरे, मैया जाके बाबा सखी गोरी हैं, दासी गोरी हैं, और जे पतो ना एकदम कारो, दाऊ भैया गोरो एकदम, पर पतो ना क्यों यहीं पे मेरो दिल अटक जाए, कारो है फिर वो इतना अच्छा लग रहा है जी मोए। और वो मन में सोचे, तभी इसका लाला कहता है मो पतो है तू मन में का सोच रही है, मो सब पतो है। तो बोले कि हाँ लाला मैं का सोच रही हूँ, बता तू का सोच रही हूँ। बोले मो सब पतो रहे तो तू का सोच रही है, उतार मो नीचे। तो बोले तू आज लंगोट क्यों ना पहन के आया, तेरी टिन टिन दिख रही है। तो कह रही हाँ मैं जल्दी भूल गो। तो बोली तो बोली तुझे बता तू आज परेशान क्यों दिख रही है सखी। तो सेविका बोली हाँ लाला मैं थोड़ा सा तो परेशान हूँ, मुझे समझ ना आत कि इस संसार में जब एक घर में भक्ति करता है तो सब भक्ति क्यों नहीं करते। किसी के माता पिता करते हैं तो बच्चे नहीं करते, किसी के बच्चे करते हैं तो माता पिता नहीं करते, कुछ गलत काम करते हैं, ऐसा क्यों, मुझे कुछ समझ नहीं आता। कान्हा जी बोले बस इतनी सी बात? बोले हाँ लाला इतनी सी बात। कान्हा जी बोले क्योंकि ये बताने के लिए मुझे तुम्हें पूरा बताना पड़ेगा। तो कान्हा जी अपना बड़ा रूप धारण करते हैं। वो बोलते हैं कि अगर मैं छोटे रूप में तुम्हें बताऊंगा तो तुम्हें समझ नहीं आएगा। और कान्हा जी अपना बड़ा रूप धारण करते हैं और बिहारी जी के रूप में फिर कहते हैं ये बताओ तुम्हारे परिवार में तुम बड़ी थी, ठीक है, तुमको आगे मैंने रखा, तुम सबसे अलग थी, तुम्हारे पुण्य कर्मों के द्वारा तुम्हारा जो भाव था वो अलग था, तुम्हें तुम्हारे ही घर वालों के द्वारा मैंने हाथ लगवाए। हाथ लगवाना मतलब कुछ कष्ट और कुछ तुम्हारे जो तुम्हारे भाव और तुम्हारे कर्म से अलग था, जिसे तुम्हें क्रोध आया, तुम्हें मोह का और माया का ही मैंने लालच दिखवाया, जिसके कारण तुम्हें उठाकर वहाँ से अलग किया। और उन्होंने तुम्हें देखकर भी बहुत सारी परिवर्तन अपने अंदर लाए, लेकिन वो सब दिखावा था, क्योंकि भक्ति में आगे बढ़ने के लिए तो बहुत कुछ करना पड़ता है। सेविका बोली हाँ कान्हा जी ऐसा तो है, इसीलिए आपने मुझे यहाँ लाया। कान्हा जी बोले हाँ, क्योंकि तुम संसारी थी, जब संसारी को संसारी मोह देकर ही तो आगे किया जाएगा, लेकिन तुम्हारे कर्मों के द्वारा तुम्हें भक्ति का एक और हाथ लगाया, एक तरफ कष्ट का हाथ, दूसरी तरफ जब तुम आई तो तुम्हें मैया के हाथों का भी स्पर्श होने के बाद तुम आगे बढ़ी, भक्ति में तुम्हारा आगे स्तर बढ़ा। जब तुम आगे भक्ति में बढ़ी तो तुम्हारे ज्ञान में वर्धन हुआ और तुम भक्ति की तरफ प्रेरित हुई। इस प्रकार मनुष्य के कर्म ही उसको आगे और पीछे लेके जाते हैं। मनुष्य के ही कर्म ही उसको भक्ति में लाते हैं। इसलिए प्रत्येक माता पिता जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं, वो बचपन से ही अगर अपने बच्चों को भक्ति का मार्ग दिखाएंगे तो वो बच्चे अच्छे जाएंगे, उनका जीवन कल्याणमय होगा। लेकिन कर्मों के द्वारा माता पिता भी इस कार्य को संपूर्ण नहीं कर पाते, या करना भी चाहते हैं तो वो स्वयं ही गलत कृत्यों में चले जाते हैं और उसका भोग उनको भी भोगना पड़ता है। इसका श्रेय कुछ माता पिता को भी जाता है कि वो बचपन से अपने बच्चों के अंदर भक्ति का उत्थान करें, भक्ति का निर्माण करें। अगर वो नहीं कर पाते हैं तो इसमें उनकी भी गलती है। अगर सेविका बोली, कान्हा जी लेकिन कुछ माता पिता तो बचपन से माता पिता अपने बच्चों को सिखाते हैं लेकिन नहीं हो पाता। बोले क्यों? ये कुछ कर्मों के कारण, उनके पिछले प्रारब्धों के कारण, भोग के कारण सब कुछ होते हुए भी वो मलिनता में चले जाते हैं और अपने जीवन को कष्ट में डालकर पूरे परिवार को भी कष्ट देते हैं, जैसे तुमने देखा होगा। तो सेविका बोली, हाँ कान्हा जी ये तो सत्य है। तो वो कह रही, ठीक है तुम ऐसा करो, ए, मैं तुम्हें दो घर में भेजता हूँ और जाके उन घरों को देख कर आओ। सेविका दो घरों में जाती है, एक अमीर घर है, एक गरीब घर है। जो अमीर घर है उसमें चार बच्चे हैं, एक माता पिता हैं, उनका कारोबार कपड़े का है, जिसमें माता भी भक्ति करती है और उसमें एक बेटी है उनकी, वो भगवान के सामने माला कर रही है और उसकी आंखों से अश्रु गिर रहे हैं। एक बेटा है जो मोबाइल देख रहा है, लेकिन मोबाइल में वो कुछ गलत चीज़ें देख रहा है। तीसरा बेटा जो है वो उसको भगवान की सेवा के लिए प्रेरित किया जा रहा है, लेकिन वो बच्चा हाँ भी कर रहा है और ना भी कर रहा है। जो तीसरा चौथा बच्चा है, वो चौथा बेटा जो है वो भगवान के वस्त्र सिल रहा है। तो उस घर में सभी उस सेविका को ठीक लगे। वो दूसरे घर में जाती है जो थोड़ा गरीब घर है। उस घर में एक पिता है जो शराब पीता है, उसके एक बेटी एक बेटा है। एक बेटी और बेटा दोनों ही भगवान का स्मरण करते हैं। सेविका ये देखकर बाहर आ जाती है और कहती है, देखो ना कान्हा जी, उनके घर में माता पिता अच्छे हैं, फिर भी एक बच्चा खराब चला गया। कान्हा जी ने कहा, प्रारब्ध और मूल के कारण, उसके कारण ही उनको कष्ट भी भोगना होगा, क्योंकि उनके कुछ कष्ट शेष रह गए हैं। लेकिन ज्ञान के कारण उन कष्टों को वो नहीं भोगेंगे, क्योंकि अगर मनुष्य को ज्ञान हो जाता है तो अब वो उन कष्टों को अपना अपना ही कर्म मानकर बहुत ही आसानी से भोग ले जाते हैं। लेकिन जो मनुष्य इन बातों को नहीं समझ पाते, वो भगवान को ही उसका दोष देते हैं देते हैं ना।
जैसे कभी-कभी क्या बोलते, क्या भगवान जी आपने हमारे लिए ऐसा नहीं किया, क्या भगवान जी हमारे घर में इतना कष्ट दे दिया। लेकिन वो भूल जाते हैं कि भगवान तो उनको सब कुछ अच्छा ही करना चाहते हैं, बस उन्हीं के कर्म, उन्हीं के प्रारब्धों के द्वारा उनको ये भोग भोगने होते हैं। जैसे इस जन्म में मैं सबको बोल रहा हूँ, बता रहा हूँ ना कि अच्छा करो, दान करो, पुण्य करो। सब कहते हैं ना कि मैं सबके लिए हूँ, सब मुझे बहुत प्यार करते हैं। तो बताओ, जब आप किसी से प्रेम करते हो तो आप कैसे परीक्षा दोगे, बताओ। तो सेविका बोली, पता नहीं कान्हा जी। बोले, जैसे तुम्हें अपने किसी प्रेमी को दिखाना होता है जो संसारी होता है कि मैं तुमसे प्रेम करती हूँ या करता हूँ, तुम हाथ काटते हो, तुम गुदवाते हो हाथों पे, पैरों पे, सर पे, धन देते हो, उसके नाम कुछ करते हो। वैसे ही भगवान की परीक्षा भी होती है कि तुम भगवान से प्रेम करते हो। प्रेम कह देना एक वक्त नहीं, एक वाक्य नहीं, उसकी भी परीक्षा होती है प्रेम में। लेकिन भगवान तुमसे हाथ नहीं कटवाते हैं, गलत कृत्य नहीं करवाते हैं। भगवान तुम्हारी परीक्षा लेते हैं, तुम्हारी माया की, तुम्हारे मोह की। वो देखते हैं, वो देखते हैं कि भक्त प्रभु के लिए किस तक जा सकता है, किस लिमिट तक जा सकता है। और ये बात बोलकर सेविका बोली, हाँ कान्हा जी आप सच बोल रहे हैं, मुझे भी परीक्षा देनी होगी। कान्हा जी बोले, हाँ, परीक्षा एक एक भाव की होती है। बोले, वो कैसे? देखो, जो ढोंग करते हैं, जो भगवान का नाम सिर्फ ढोंग में लेते हैं, एक जैसे जैसे तुमने किसी लाला को घुमाया, दूसरा भी घुमाने लगेगा, वो वैसी साड़ी पहनेगा, वैसा टीका लगाएगा, वो सब ढोंग है। क्योंकि सच्चाई तो उनकी आगे भक्ति में बढ़ने पर होती है। जब वो आगे भक्ति में बढ़ते हैं तो आगे पर्वत पर उनको जाना होता है। पर्वत कैसा? भक्ति का पर्वत, जिसमें अनंत विधि विधान के द्वारा परीक्षा और भक्ति का प्रभाव आगे बढ़ता है और मनुष्य आगे चले जाता है, उसका तेज बढ़ जाता है, उसका ज्ञान बढ़ जाता है, बाकी सब माया की बातें पीछे रह जाती हैं। और जो ढोंग कर रहे होते हैं वो बीच रास्ते में ही भक्ति का पालना छोड़ देते हैं और वो भक्ति से दूर रहकर फिर से उस माया में लिप्त हो जाते हैं और उनके जीवन में कष्ट, दुविधाएं, दुख और बीमारियां, ये सब उनको घेर लेती है, क्योंकि ये सब उन्होंने स्वयं ही प्राप्त किया है। क्योंकि भगवान के सामने ढोंग करना भी पाप है। भगवान को तो सब पता है, क्योंकि मैं तुम्हारी ही आत्मा में वास करता हूँ। तुम जो कृत्य करते हो, सोचते हो ना भगवान को हमारी बातें कैसे पता, इसलिए पता क्योंकि भगवान ही आत्मा में है। जब तुम अच्छा करते हो भगवान प्रसन्न होते हैं, जब तुम बुरा करते हो भगवान को बुरा लगता है, जब तुम गलत कृत्य करते हो भगवान को दुख होता है। भगवान सब देख रहे हैं तुम्हारी ही आंखों के द्वारा, जो तुम्हें ही पता नहीं।
फिर भगवान अनंत रूपों में भी तुम्हारे सामने आते हैं, लेकिन भक्ति न होने के कारण तुम नहीं पहचान पाते। मैं आया हूँ ना, तुम लोगों से भक्ति लेता हूँ ना, बताओ। तो सेविका बोली हाँ कान्हा जी, आप मेरे करुआ ही हो ना। तो कान्हा जी बोले हाँ, मैं तुमसे सेवा लेता हूँ, तुमसे पोशाक बनवाता हूँ, श्रृंगार पहनता हूँ, अनंत सेवाएँ करवाता हूँ, अनंत भक्तों को भी भाव देता हूँ। कुछ भक्त उन भाव को आने के बाद भी उसको झुटला देते हैं। जो करने में समर्थ हैं वो भी कुछ नहीं करते, जो समर्थ नहीं हैं वो शरीर से भी कुछ नहीं करते। तो बताओ भगवान वहाँ कैसे रहेंगे? तो सेविका बोली हाँ कान्हा जी, मैं समझ गई, यानी कि जो माता पिता अपने बच्चों को अच्छा ज्ञान देंगे उनके बच्चों को अच्छा ज्ञान प्राप्त होगा, लेकिन कुछ बच्चों के कारण उनको दुख भी प्राप्त होगा, क्योंकि ये उनके प्रारब्ध और कर्मों का दोष था। और लेकिन ज्ञान के कारण वो आसानी से उस विधा से भी आगे निकल जाएंगे और अपने कष्टों को भोग पाएंगे। कान्हा जी बोले इसीलिए मैं दान पुण्य को प्रथम श्रेणी देता हूँ कि दान पुण्य करने से मनुष्य के अंदर परीक्षाओं को पास करने का साहस आता है, क्योंकि वो मोह से दूर रहता है। क्योंकि मोह है क्या? जो जिसे तुम मैं मैं कर रहे हो, ये मेरा है, ये मैंने कमाया है। तुमने कमाया है? कैसे कमाया? अगर तुम्हारा अंश न होता, अगर तुम्हारी बुद्धि न होती, ये तुम्हारी बुद्धि क्षीण करने में कितना वक्त लगता है बताओ? ये अंश को समाप्त होने में कितना वक्त लगता है? क्या तुम ये सत्य भूल गए हो कि तुम आज हो कल नहीं हो? आज तुम्हारा जन्म हुआ है तो कल तुम्हारी मृत्यु है, और पर मृत्यु परम सत्य है। फिर क्या कमाया तुमने? क्या तुम्हारा था? क्या किया तुमने? कोई तुम्हें याद नहीं करेगा, क्योंकि जो तुम्हें याद करेगा वो भी इस संसार में नहीं रहने वाला है। तो बताओ क्या था तुम्हारा जब तुम्हारा कुछ था ही नहीं? जब तुम्हारा कुछ है नहीं तो तुम किस बात के लिए मैं मैं करते हो? मेरे आदेशों को झुटलाते हैं जो भक्त आदेशों को झुटलाते हैं, मेरे द्वारा बताई बातों का स्मरण नहीं करते, अपने जीवन में उसका पालन नहीं करते, उनको तो कष्ट भोगना ही होगा, क्योंकि वो अपने कर्म स्वयं बना रहे हैं। घर में दरिद्रता, घर में बीमारियां, अस्वस्थता, ये सब होगा, सब इस शरीर को झेलना होगा, क्योंकि ये शरीर जिस चीज़ के लिए बना है भोगना तो होगा। अब अच्छा करोगे तो अच्छा भोगोगे, बुरा करोगे बुरा भोगना पड़ेगा। तो सेविका बोली कान्हा जी यानी मैं क्या करूं? बोला कुछ मत करो, बस अपेक्षाएं मत करो। किससे अपेक्षाएं कर रहे हो? जब माता पिता से तुम्हारी अपेक्षाएं तुमने हटा दी हैं तो तुम सबसे अपनी अपेक्षाएं हटाओ।
क्योंकि जब भगवान से प्रेम करते हो तो भगवान से ही मांगो। क्यों माता पिता के ऊपर तुम अपेक्षा रखते हो? क्यों प्रेमी प्रेमिका पर अपेक्षा रखते हो? क्यों किसी पति पर प्रेम अपेक्षाएँ रखते हो? क्यों अपने पुत्र पर अपेक्षा रखते हो? क्यों अपनी पुत्री पर अपेक्षा रखते हो कि ये हमारे बुढ़ापे में ऐसा करेगा या ये हमारे बुढ़ापे में ऐसा करेगी या ये हमको धन देगा या ये हमको धन देगी? नहीं, किसी को कोई देने वाला कोई नहीं। जिसको भी देता हूँ मैं ही देता हूँ। बस तुम अपेक्षाओं को छोड़ दो, तुम्हारे जीवन के कष्ट समाप्त हो जाएँगे। जब कष्ट समाप्त हो जाएँगे तुम ईश्वर को सब कुछ बोलना बंद कर दोगे। जब ईश्वर को तुम गलत नहीं बोलोगे तुम्हारे पाप नहीं बढ़ेंगे। तुम ईश्वर से प्रेम करने शुरू कर दोगे। तुम्हारे अंदर माया का जो मोह है वो खत्म हो जाएगा। तुम सेवा में लग जाओगे। तुम प्रभु को वो चीज़ जो तुम्हारी आज आत्मा बुलवाती है, जो तुम्हारे भाव दिलवाते हैं, उसको तुम स्वयं करने लगोगे। लेकिन ये सब करोगे तभी जब तुम उस आत्मा में मेरा वास देखोगे, मेरा स्वरूप देखोगे। तुम सब कहते हो भगवान कहाँ है? अरे भगवान तुम्हारे पास है, लेकिन तुम कहाँ देख पा रहे हो? क्योंकि वो दृष्टि तुम्हारे पास नहीं है इस माया के कारण। ये मेरा पुत्र है, ये मेरा धन है, ये मेरा बंगला है, कुछ भी तुम्हारा नहीं है, ना तुम्हारा था ना तुम्हारा रहने वाला है। तुम आज हो, जिनको तुम अपना पुत्र बोल रहे हो, वही पुत्र एक दिन तुम्हारा हाथ पकड़कर तुम्हें उस बंगले से निकाल देगा। कभी सोचा है उस वक्त तुम्हें किसका सहारा होगा? तब तुम याद करोगे, हे ईश्वर, हे प्रभु, कहाँ है ईश्वर? वही ईश्वर तुम्हें अंत में प्राप्त होगा। इससे अच्छा है तुम उस ईश्वर को तभी प्राप्त कर लो। तुम इस संसार के इस माया से बचो, प्रेम करना सीखो, प्रेम करो, मोह नहीं। सेविका बोली ठीक है कान्हा जी, आज से मैं कान पकड़ती हूँ, मैं किसी चीज़ की कोई अपेक्षा नहीं करूँगी। बिना अपेक्षा जो मिलता है वो ईश्वर।
और आपके बताए मार्ग पर ही मैं चलूँगी। तो प्रभु बोलने लगे कि इस ज्ञान को आगे बढ़ाना है और ज्ञान बढ़ाने के लिए तुम्हें मैया जो कहे उन बातों को सुनो और समझो, क्योंकि ज्ञान से ही कृष्ण प्राप्ति है। ज्ञान कैसा? प्रेम वाला, जिसमें प्रेम है, मोह नहीं। मैं हूँ, मैं सर्वत्र हूँ, तुम्हारे सामने हूँ, अब भी नहीं दिख रहा। राधे राधे, श्री हरिदास।